प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ विषय गणित उड़ान कार्य पुस्तिका के अंदर पाठ नौ बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ उसकी गतिविधि हल करने वाले हैं। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर दे, अपने साथियों को शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास में गतिविधि एक व दो। एम के सात गुने में ग्यारह घटाने पर क्या आएगा? तो एम को अगर सात से गुणा करेंगे सात एम हो जाएगा माइनस ग्यारह। इसके बाद में व्यंजक माइनस एक्स बटे तीन जमा सात बटे चार कैसे बना? तो एक्स को माइनस एक बटा तीन से गुणा कर सात बटा चार जोड़ने पर पाँच एक्स में से पाँच घटा कर कितने हो जाएंगे? तो पाँच एक्स माइनस पाँच। अगर एक कटोरी में एक्स टॉफी है वह दूसरी कटोरी में वाई चॉकलेट है तो आपके पास कुल कितनी चीज़ें हैं? तो एक्स जमा वाई। मीरा की उम्र उसकी पुत्री की आयु के तीन गुने से पाँच वर्ष ज़्यादा है तो मीरा की उम्र कितनी है? तो माना पुत्री की उम्र एक्स वर्ष, तो मीरा की उम्र क्या हो जाएगी? उससे का तीन गुना करो, तीन एक्स उसमें पाँच जोड़ो जमा पाँच वर्ष। पाँच को छः माइनस सात वाई से गुणा करें, प्राप्त व्यंजक में चर व अचर राशि बताएं। तो पाँच को अगर छः से गुणा करेंगे तीस, माइनस सात से गुणा करेंगे तो पाँच सात पैंतीस, तो माइनस पैंतीस वाई। अचर राशि जो है वो माइनस पैंतीस वाई है, अचर राशि है वो तीस है। तीन ब्रैकेट दो एक्स जमा सात व दो एक्स जमा सात की पावर तीन में क्या फ़र्क है? तो तीन दो एक्स जमा सात में तीन से दो एक्स जमा सात को गुणा किया गया है, जबकि दो एक्स जमा सात में के घन में संख्या की घात तीन है तो स्वयं संख्या तीन बार गुणा है। सरल करो, माइनस तीन दो एक्स माइनस सात जमा छः ब्रैकेट दो एक्स माइनस आठ माइनस छः माइनस सात प्लस पाँच एक्स को ब्रैकेट में रखा हुआ है। तो माइनस तीन से पहले दो एक्स को गुणा करेंगे तो माइनस छः तीन दूनी छः एक्स आ जाएगा। माइनस तीन से सात को गुणा करेंगे तो माइनस माइनस की गुणा प्लस, तो तीन सात इक्कीस, प्लस छः को दो से गुणा करेंगे छः दूनी बारह एक्स प्लस का, छः को माइनस आठ से गुणा करेंगे तो माइनस आएगा छः आठ अड़तालीस, माइनस छः को माइनस सात से गुणा तो छः सात बयालीस प्लस का, प्लस पाँच को माइनस छः से गुणा छः पाँच तीस एक्स, तो इसमें एक्स एक्स एक जगह कर लेंगे तो इसमें माइनस के एक्स ज़्यादा है तो चौबीस एक्स माइनस के बच जाएंगे, अड़तालीस बयालीस और इक्कीस में से किसके ज़्यादा हैं? प्लस के पंद्रह बच जाएंगे। यदि एक वर्ग का परिमाप एक्स है तो उसकी भुजा का माप कितना होगा? तो भुजा बराबर परिमाप बटा चार होता है, तो भुजा बराबर एक्स बटे चार हो जाएगा। बीजगणित में छः गुणा एम को छः एम लिखते हैं तो अंक गणित में छः गुणा तीन को क्या लिखेंगे? तो छः तीन अठारह। एक चौक के डिब्बे में छत्तीस चौक है तो ऐसे एन डिब्बों में कुल कितने चौक होंगे? तो छत्तीस को एन से गुणा कर देंगे तो छत्तीस एन। आगे है नीचे दिए गए त्रिभुज का परिमाप कितना है? तो परिमाप होता है सभी भुजाओं का जोड़। तो यहाँ पर एक भुजा दो एक्स माइनस चार है, एक एक्स एक छः है, तो दो एक्स जमा चार, और यहाँ पर थोड़ा सा गलती कर रखी है हमने, इसको सुधारेंगे, एक मिनट रुको आप।
यहाँ पर आप देखो जो भुजा है यहाँ दो एक्स माइनस चार है, ये एक्स है और ये छः है, तो यहाँ पर ये गलत कर दिया हमने। ये देखो यहाँ ये लेते समय परिमाप में यहाँ अलग से निकाल के दिखाता हूँ, दो एक्स माइनस चार प्लस एक्स और प्लस छः, तो देखो दो एक्स और ये कितना हो जाएगा तीन एक्स, तो ये प्लस का छः और ये माइनस का चार है तो प्लस का दो बचेगा यहाँ पर, तो तीन एक्स प्लस दो उत्तर आएगा इसका, ठीक है। ये ठीक कर लेना, यहाँ पर जो चिन्ह है वो गलत लेने पर गलत उत्तर आया, तो तीन एक्स प्लस दो इसको कर लेना। आगे है, मेरे कक्षा अध्यापक ने मुझे एक संख्या सोचने को कहा जिसमें पंद्रह घटाने पर सत्ताईस आता है, तो वह संख्या कितनी है। तो एक संख्या सोच लो एक्स, उसी में से पंद्रह घटाओ बराबर सत्ताईस आएगा, तो पहला ही ऑप्शन ऐसा है। आगे है, सुरेश के पापा ने उसे सौ रुपये दिए, वह बाजार से कुछ फल लाने को कहा, फल विक्रेता ने उसे वाई रुपए के फल दिए, अब उसके पास कितने रुपए हैं, तो कुल रुपए सौ, फल का मूल्य वाई रुपये, शेष सौ माइनस वाई रुपये उसके पास बच गए। तो ये था अध्याय नौ जिसको आज हमने हल किया। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।